अब जैसे मैं आम लोग कि आपने SSD लगा लिया आप वापास आपको जब भी आप heat sink plate लगाएंगे यहाँ पर heat sink plate के नीचे आपको एक sticker रहता है जो भी cooling के लिए उन्होंने एक plaster लगाया हुआ हुआ है white वाला उसके ओपर जो प्लास्टिक रहता है तो जो प्लास्टिक कवर है जो आपको निकालना है उसके बाद SSD के ओपर heat sink रखके आपको दोनों साइड में fit करना है